एक बार स्वामी जी अपने आश्रम में एक छोटे पालतू कुत्ते के साथ टहल रहे थे, तभी अचानक एक युवक उनके आश्रम में आया और उनके पैरों में जुग गया और कहने लगा, स्वामी जी मैं अपनी जिंदगी से बड़िधा परेशान हूँ, मैं प्रति दिन पुरुशार्थ करता हूँ, लेकिन आज तक मैं सफलता प्राप्त नहीं कर पाया, पता नहीं ईश्वर ने मेरे भाग्य में क्या लिखा है, जो इतना प्रहा लिखा होने के बावजूद भी, मैं नाकाम्याब हूँ, युवक की परेशानी को विवेका नंद जी तुरंत सम वारा उसने कोई प्रश्ण नहीं किया, और कुत्ते को दोधाते हुए आगे निकल पढ़ा, बहुत देर तक कुत्ते को सैर कराने के बाद, जब युवक आश्रम में पनुचा, तो उन्होंने देखा कि युवक के चेहरे पर अभी भी तेज है, लेकिन वह छोटा कुत्ता जोर-जोर से हाफ रहा था, इस पर स्वामी जी ने पूछा, क्यों भाई, मेरा कुत्ता इतना कैसे ठक गया, तुम तो बढड़े शांत दिख रहे हो, क्या तुम्हें ठकावट नहीं हुई? युवक बोला, स्वामी जी मैं तो धीरे-धीरे आराम से चल रहा था, लेकिन य तुम्हारे प्रश्णों का उत्तर भी तो यही है, तुम्हारा लक्ष तुम्हारे अगल बगल है, वो तुमसे कही दूर थोड़ी है, परन्तु तुम अपने लक्ष का पीछा चोड़ा करके, अन्य लोगों के आगे पीछे दौर धते रहते हो, और इस तरह तुम जिस दौक्टर है, तो आप भी वही बनना चाहते हैं, भले ही उसमें आपकी कोई रूची हो या नहीं, ऐसा करके हम अपनी प्रतिभा को खो बैठते हैं, और जिन्दगी भर संघर्ष करते रहते हैं, इसलिए दोस्तों दुसरों को फॉलो ना करे, अपना लक्ष खुद बनाए और उसके पीछे पुरे लगन से लग जाएं